Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant E N T and rhinoplasty nose surgeon. दोस्तों, आज हम एक बात करते हैं एक बड़ी ही जो विचित्र प्रॉब्लम है जो वास्तव में लोगों को जो है खुद को तो प्रॉब्लम देती ही देती है, बट दूसरों को भी प्रॉब्लम देती है, स्नोरिंग, खर्राटों की समस्या। क्या है खर्राटों की समस्या, क्यों होती है, क्या इसका मैनेजमेंट है? पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दी गई बेल आइकॉन को प्रेस करना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको घर बैठे समय-समय पे मिलता रहे। दोस्तों, अमूमन हमारी जितनी भी समस्याएं होती हैं वो हमारी बॉडी को अफेक्ट करती हैं, बट कुछ एक हमारी समस्याएं ऐसी होती हैं जो शायद हमारे से ज़्यादा हमारे सराउंडिंग्स को या हमारे साथ रहने वाले को या हमारे पार्टनर को प्रॉब्लम करती हैं। सोच सकते हो, और इस जो प्रॉब्लम है वो इस प्रॉब्लम से आप कहीं ना कहीं खुद भी हो सकता है या घर का कोई मेंबर हो वो पीड़ित होगा। वो है स्नोरिंग, खर्राटों का आना, बहुत दाड़ दाड़ के जो है वो आवाज़ का होना। सो दोस्तों, जानते हैं सबसे पहले क्या है खर्राटे। That means अगर कोई आदमी स्लीपिंग कंडीशन में सोने के बाद अगर माउथ ब्रीथिंग करके आवाज़ करता है, that we call the snoring और खर्राटे। आ, दोस्तों, जानते हैं इसके पीछे क्यों हमें खर्राटे आते हैं, क्या हमारा जो है वो खर्राटों का रीज़न है। दोस्तों, जब हम ब्रीदिंग करते हैं तो हमारे को गॉड ने क्या है, हमारा nose एक ब्रीदिंग का बनाया है एयरवे। nose से हमारे को ब्रीदिंग होती है और nose से हम ब्रीदिंग करते हैं तो हमारा जो है पूरा का पूरा एयर जो है और हमारे सांस की नली में जाता है और माउथ यूजुअली हमारा बंद रहता है। ये एक नॉर्मल जो हमारा ब्रीदिंग का सिस्टम है। दोस्तों, किसी कारणवश हमारे इस एयर में, में कोई ब्लॉकेज आता है। वो ब्लॉकेज कैसे आ सकता है? वो हो सकता है हमारे को डीएनएस हो, हमारे नाक के बीच की जो हड्डी है वो टेढ़ी हो, मे बी हो सकता है हमारे को एलर्जी या साइनस की प्रॉब्लम या कोई नेजल मास के कारण जो हमारा एयरवे है वो ब्लॉक हो गया हो, या कोई फॉरेन बॉडी के कारण ब्लॉक हो गया हो, और वाट एवर किसी भी कारण से हमें nose से ब्रीदिंग नहीं आता। तो उसके बाद में जब हम सोते हैं तो पार्टिकुलरली सोने के बाद हमें क्या है कि माउथ ब्रीदिंग होती है, क्योंकि गॉड ने क्या है हमारा शरीर बहुत सोच समझ के बनाया है दोस्तों कि अगर इससे हमें ब्रीदिंग नहीं हो तो कम से कम इससे तो हमें ब्रीदिंग हो। तो जब हमें माउथ ब्रीदिंग होती है तो उसके कारण दोस्तों क्या होता है कि जब हम उस एयर को बड़ा सा सक करते हैं तो सक करने के कारण जो हमारा ये यूवुला होता है, जिसको हम लोकल लेमन लैंग्वेज में कागलिया बोलते हैं, तो उसकी फ्लैटरिंग होती है। सपोज जैसे एक, एक बहुत तेज़ हवा चल रही है और एक पत्ती हमने बांध दिया तो फड़फड़ फड़फड़ करेगी, that we so same वही कॉन्सेप्ट हमारे थ्रोट में होता है, तो जिससे हम स्नोरिंग क्रिएट होता है। सो दोस्तों, ये एक इम्पोर्टेंट रीज़न है स्नोरिंग का। बहुत बार क्या होता है कि जो पेशेंट है, पेशेंट की nose है उसमें कहीं ब्लॉकेज नहीं है, पेशेंट कहता है सर मैंने तो चेक करा लिया, कोई ब्लॉकेज नहीं है, फिर भी मेरे को स्नोरिंग है। दोस्तों हमारा उसके अलावा हमारे जो अदर जो हमारे बॉडी के फीचर्स है कि जैसे आप बहुत ओबीस, यानी हमारे यहाँ पर बहुत सारी फैट आ गई, हम शॉर्ट नेक है, हमारी गर्दन बहुत छोटी है, हमारे यहाँ पे बहुत टमी आ रखी है, यानी हमारा जो है पेट बहुत अच्छे से बड़ा हुआ है। सो ये सब चीज़ें क्या करती हैं दोस्तों, जब हम सोते हैं तो जो हमारा पेट और हमारे चेस्ट के बीच में एक पार्टीशन होता है जिसको हम डायफ्राम बोलते हैं, और उसके ऊपर हमारा जो है लंग्स होता है। तो जब ये आ, हम ब्रीदिंग करते हैं तो जो हमारा ये डायफ्राम है वो नीचे नहीं आ पाता, क्योंकि वो जो पेट जो है हमारा वो एब्डोमेन है उसको पुश करता है। तो आदमी को क्या है बहुत सारी ताकत लगानी पड़ती है, और उस ताकत के कारण क्या है कि हमारे को स्नोरिंग क्रिएट होता है। तो दोस्तों ये भी एक इम्पोर्टेंट रीजन है रीज़न है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं दोस्तों, वे जो लोग जो बहुत अल्कोहल का सेवन करते हैं और बहुत सारी ऐसी ड्रग्स लेते हैं जो डीप सेडेशन में चले जाते हैं, उन लोगों के उस हैबिट के कारण भी हमें स्नोरिंग होती है। सो दोस्तों अगर इसके मैनेजमेंट की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले तो आपको क्या है, DOCTOR से हमें जो है ये चेकअप पूरा कराना होता है कि हमारे को हमारे एयरवे में कहीं कोई ब्लॉकेज है क्या। सपोज आपके nose में कोई ब्लॉकेज है, आपका कोई डीएनएस की प्रॉब्लम है, तो उसको क्या है सर्जिकली करेक्ट किया जाता है। सपोज आपके जो है वो थ्रोट के अंदर कोई प्रॉब्लम है, बहुत बार क्या है हमारे टॉन्सिल्स और एडिनोइड्स इतने बड़े हुए होते हैं कि वो हमारे सांस को आने नहीं देते, उसमें भी वो ब्लॉकेज क्रिएट करते हैं, तो उसको करेक्ट किया जाता है। बहुत बार क्या है हमारे डीएनएस नहीं होता, हमारा nose भी ठीक होता है, एडिनोइड टॉन्सिल भी नहीं होती, और हमारा जो यूवुला होता है, कागलिया जो होता है वो इलोंगेटेड होता है, बड़ा होता है, तो उसके कारण भी तो उसको भी क्या है सर्जिकल मैनेजमेंट किया जाता है। और इसमें जो इसकी सर्जरी होती है दोस्तों, वो ये सर्जरी एंडोस्कोपिक सर्जरी होती है, जिसको यूवुलो पैलेटो फेरिंजोप्लास्टी बोलते हैं। और उसकी सहायता से जो हमारा अवरोध आ रहा है रास्ते में, उस अवरोध को हटा दिया जाता है और हमारा एयरवे खुल जाता है। दोस्तों दिमाग में सवाल ये आता है कि क्या मेरे बाहर चीरा लगेगा? ऐसा नहीं है दोस्तों, ये जो सर्जरी है वो एंडोस्कोपिक होती है, बाहर से कहीं चीर फाड़ टाका पट्टी दर्द निशान कुछ नहीं होता। लेकिन लाख रुपए की बात दोस्तों ये है, आपको दिमाग में बिठानी होगी कि surgery is not only the sole option. आपको अपनी लाइफस्टाइल में मॉडिफिकेशन करना होगा, आपको अपना जो है वेट रिड्यूस करना होगा, आपका यहाँ पे फैट रिड्यूस करना होगा, स्मोकिंग अल्कोहल की हैबिट आपको करनी होगी, आपको जॉगिंग करना होगा, आपको जो है नित्य जो है वो व्यायाम या योगा भी करना होगा। ये सब चीज़ें जो है वो आपको हेल्पफुल होंगी। दोस्तों अगर आपने समय पे नहीं चेता तो इसके कारण बहुत सारे जो है वो प्रॉब्लम हो जाती है। फर्स्ट लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, आपको जो है रूटीन लाइफ से रिलेटेड भी बहुत सारे बात क्या है स्नोरिंग के जो है वो कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। सो दोस्तों नए जो हमारा नेक्स्ट वीडियो है उसमें हम बात करेंगे कि अगर स्नोरिंग का मैनेजमेंट नहीं होता है तो खर्राटों के कारण क्या-क्या हमारे दुष्परिणाम शरीर पे हो सकते हैं। सो आई थिंक दोस्तों this videos you can share to your family, friends and colleagues just to create awareness about the snoring problem. Thank you.